नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे कार्यक्रम muqummal Zindagi में। चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं एक छोटी सी कहानी के साथ। कहानी ये है कि घोंसले में बैठे नन्हे से परिंदे ने अपने पंख फड़फड़ाए और सहम कर जहाँ था वहीं पर बैठ गया। बच्चे को भयभीत देख करके माँ ने उसे घोंसले से धकेलते हुए कहा, जब तक तू डरना नहीं छोड़ेगा तब तक तू उड़ना कैसे सीखेगा? फिर क्या, परिंदे ने हिम्मत जुटाई और दूसरे ही पल आकाश में पंख फड़फड़ाते हुए उड़ गया। मेरे साथियों, इस कहानी का संदेश यही है कि आत्मविश्वास को पैदा किए बिना ज़िंदगी में कोई बड़ी उपलब्धि प्राप्त नहीं होती है। ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए रिस्क तो लेना ही पड़ेगा। अपने चारों तरफ कंफर्ट जोन की दीवारों को गिराना ही पड़ेगा। जब तक आप आराम तलबी के घेरे को नहीं तोड़ोगे तब तक ज़िंदगी में आगे कैसे बढ़ोगे? अतः आइए आत्मविश्वास के साथ, पूरी हिम्मत के साथ अपने ज़िंदगी की राहों पर आगे बढ़ें। फिर क्या, मंजिल तो मिलकर ही रहेगी। नमस्कार।